heavy duty 1550 की पैकिंग जो है दोस्तों आपको ऐसा देखने को मिलेगा मार्केट में। और दोस्तों वहीं पे microtek xp 1400 ये की पैकिंग आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको ऐसा देखने को मिलेगा। दोनों ही दोस्तों आपको microtek का ब्रांड में आता है दोस्तों। इसमें जो है आपका एक्स्ट्रा में या इनबिल्ट बाईपास स्विच दिया है, फास्ट चार्जिंग 90 वोल्ट पे दिया है और इनबिल्ट एमसीबी दिया है। तो फास्ट चार्जिंग 90 वोल्ट पे दोस्तों ये भी है दोस्तों, इस पे नहीं लिखा है, इसका मतलब ये नहीं कि ये नहीं करेगा। ये भी 90 वोल्टेज पे दोस्तों आपको चार्ज करता है और ये भी जो है दोस्तों 90 वोल्ट पे ही चार्ज कर देगा। तो दोस्तों ये चीज़ रहा पैकिंग की। अब नीचे में दोस्तों इन्वर्टर जो है मैंने ओपन करके रखा है पहले से ही। बात करते हैं फ्रंट साइड की दोस्तों, तो पहले चीज़ तो आपको ये स्विच इस इन्वर्टर में भी मिलेगा और इस इन्वर्टर में भी मिलेगा, दोनों में ही स्विच आपको मिलेगा। यहाँ पे xp 1400 और यहाँ पे दोस्तों 1550 डीजी आपको देखने को मिलेगा। दोनों ही इन्वर्टर में आपका मॉडल नंबर आपको मिलेगा। ये जो लिखा रहता है दोस्तों ये मॉडल नंबर होता है, ना कि कैपेसिटी होता है। बहुत सारे लोग जो होते हैं, बहुत सारे रिटेलर भी होते हैं दोस्तों कि इसी को पावर समझाकर बेच देते हैं और बेचने के बाद दोस्तों इतना लोड दिया जाता है तो वो दोस्तों इन्वर्टर ओवरलोड में आ जाता है। तो दोस्तों ये चीज़ आप बिल्कुल ना समझाएं अगर आप बेचने वाले हैं तो। ये चीज़ पावर नहीं होता है, ये जो लिखा हुआ है ये जो है मॉडल नंबर है। इसमें आप देख सकते हैं डिस्प्ले में मेंस ऑन जो है आपको दोनों में ही देखने को मिलेगा। आपको यूपीएस ऑन इसमें भी और इसमें भी दोनों में सेम चीज़ आपको मिलेगा हर जगह। यहाँ पे दोस्तों केवल जो है एमसीबी ट्रिप आप देख पा रहे होंगे, एमसीबी ट्रिप यहाँ पे मिलेगा और यहाँ पे सीबी ट्रिप। ये दो चीज़ दोस्तों आपको मैं बैक साइड में समझाऊंगा। ये चीज़ आप क्लियर हो गए। अब इसके पीछे साइड हम लोग चलते हैं दोस्तों। इसमें सॉकेट दोनों में ही आपको तो मिलेगा ही, आउटपुट का सॉकेट। उसके बाद दोस्तों आप देखिए ये मेंस वायर के बाद ये xp 1400 का वायर आप देख सकते हैं दोस्तों। ये xp 1400 है आपका, xp 1400 का वायर 25 एम एम का मिलेगा। वहीं पे दोस्तों आपका 1550 का जो वायर है आपका 16 एम एम में मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको ये बाईपास स्विच यहाँ पे मिलेगा और एमसीबी, जो एमसीबी मेंस एमसीबी जो था यहाँ पे मेंस ऑन करने के लिए, ये है वो एमसीबी दोस्तों। ये चीज़ जो है आपको एक्स्ट्रा इसमें मिल रहा है और ये बाईपास स्विच जो है एक्स्ट्रा मिल रहा है। ये दो चीज़ आपको एक्स्ट्रा इसमें मिल रहा है जो कि इसमें नहीं है। इसमें जो है आपका ये CB trip press restart button आपको मिल रहा है। इसमें एक स्विच जो है एक्स्ट्रा दिया है, इसमें जो है आपको दो ही स्विच मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपका इनपुट वोल्टेज रेंज दे रहा है और चार्जिंग वोल्टेज दे रहा है। और यहाँ पे जबकि दोस्तों चार्जिंग करंट के लिए भी दे रहा है और आपका इनपुट वोल्टेज रेंज भी दे रहा है और चार्जिंग वोल्टेज भी दे रहा है। ये वाला स्विच जो है आपको एक्स्ट्रा इसमें मिल रहा है। और दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इन दोनों के ही कंपनी द्वारा लेबलिंग की गई हुई पावर की। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मॉडल नंबर xp 1400 लिखा हुआ है। उसके नीचे इनपुट वोल्टेज रेंज आपको लिखा हुआ मिलेगा 220 वोल्ट 6.7 एम्पियर 50 हर्ट्ज पे। आउटपुट में दोस्तों 220 वोल्ट आपका 5.68 एम्पियर और कैपेसिटी दोस्तों है जो आप देख सकते हैं दोस्तों 1250 हज़ार वाट पे, यानी कि ये हज़ार वाट का इन्वर्टर है, 1000 वाट का ये इन्वर्टर है दोस्तों। दूसरे साइड हम बात करें इस इन्वर्टर की दोस्तों, तो आप देख पाएंगे दोस्तों XP पंद्रह सौ पचास सॉरी heavy duty UPS पंद्रह सौ पचास डीजी मॉडल नंबर आपको लिखा हुआ मिलेगा। नीचे में आपको देख सकते हैं दोस्तों इनपुट वोल्टेज जो है 6.7, ऊपर में भी दोस्तों यही था इनपुट वोल्टेज जो था 220 और ये करंट जो था 6.7 था, और आउटपुट में दोस्तों 220 और ये जो था 5.68 उसमें भी था और इसमें भी है। और कैपेसिटी की बात करें दोस्तों तो ये 1250 भी है, ये भी है जो हम लोग XP 1400 देखे थे वो भी है, और इसका भी जो कैपेसिटी है 1000 वाट है। यानी कि दोस्तों ये दोनों ही इन्वर्टर जो है 1000 वाट के हैं। अब आप लोग ही तय कीजिए दोस्तों कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है, ये बेस्ट है या ये बेस्ट है। दोनों ही इन्वर्टर के बारे में दोस्तों मैंने बता दिया है, हर चीज़ बता दिया है ए टू जेड। इसमें जो है आपको एक एमसीबी स्विच एक्स्ट्रा दे रहा है और ये बाईपास स्विच एक्स्ट्रा दे रहा है। रेट में जो डिफरेंस आएगा दोस्तों 800 से 1000 रुपये का डिफरेंस आएगा। तो दोस्तों इस इन्वर्टर का जो प्राइस है आपको तिरपन सौ से छप्पन सौ आएगा। वहीं पे इस इन्वर्टर का प्राइस जो है आपका 6000 से पैंसठ सौ तक आएगा।